मेरा नाम प्रभात कुमार है और मैं आपको अपने चैनल Shuprabhat87 पर आपका स्वागत करता हूँ। दोस्तों, आज हम लोग रेनबो क्लास सेवन से लेसन नंबर सिक्स पढ़ने वाले हैं। सॉरी, रेनबो क्लास सिक्स से लेसन नंबर सेवन पढ़ने वाले हैं, जिस लेसन का नाम <clears throat> The honest wood cutter है और इसका आज हम लोग हिंदी एक्सप्लेनेशन देखने वाले हैं। So without any delay let's begin. Friends, यहाँ पे बताया गया कि once there was a wood cutter who lived in a village. Okay, तो एक बार एक लकड़हारा था जो कि गाँव में रहता था, right. He was very honest man, वो बहुत ही ईमानदार आदमी था। Okay, one day he was cutting wood with his axe. एक दिन वह अपनी कुल्हाड़ी से लकड़ी को काट रहा था। It was very hot day, और जिस दिन वो काट रहा था वो, वो दिन जो था बहुत ही हॉट था, मतलब बहुत ही गर्म था। तो he feel thirsty and went to the river to drink water. इसलिए वो आ, पानी पीने के लिए नदी के किनारे जाता है या नदी के पास जाता है। तो his axe slipped accidentally from his hand and fell into the river. तो जैसे ही वो पानी पीने के लिए जाता है वहाँ पे, तो उस एक्सीडेंटली मतलब होता ही है कि अचानक उसके हाथ से फिसल जाता है कुल्हाड़ी, और कुल्हाड़ी फिसल करके नदी में गिर जाता है। Okay, the wood cutter started crying, और ऐसा जब हो जाता है तो जो वुड कटर था वो रोना शुरू कर देता है। तो उसकी रोने की आवाज़ सुन करके the river goddess heard his cry and feel pity to on him. Okay, उसकी रोने की आवाज़ जो है गॉडेस सुनती हैं, नदी की जो देवी होती हैं वो सुनती हैं और बहुत ही उन्हें दुख होता है। She comes out of the water, और इसलिए वो पानी से बाहर चली आती हैं। गॉडेस, वो जो देवी होती हैं वो बोलती हैं कि वाई आर यू क्राइंग, तुम रो क्यों रहे हो? तो जो लकड़ लकड़हारा होता है वो बोलता है कि my axe has fallen into the river, what will I do now, how will I earn money for my family. वो बोलता है कि मेरी जो कुल्हाड़ी है वो नदी में गिर गई है, अब मैं क्या करूँगा, कैसे मैं अपने परिवार के लिए पैसे कमाऊँगा। तो जो नदी के देवी होती है वो क्या करती है, the goddess went into the water and come out with a golden axe. Okay, तो जो नदी की देवी होती है वो क्या करती है, जब उसकी आवाज़ सुनती हैं तो वो वहाँ से नदी में चली जाती हैं एंड नदी में जाने के बाद वो वहाँ से एक सोने की कुल्हाड़ी को लेकर के बाहर आती हैं और बाहर आने के बाद पूछती हैं कि is this your axe gentleman, और बाहर आकर के पूछते हैं कि अरे सज्जन व्यक्ति, क्या तुम्हारी कुल्हाड़ी है? तो जो लकड़हारा होता है, क्योंकि वो ऑलरेडी बहुत ही हॉनेस्ट होता है, तो वो देखता है और बोलता है कि no no, this is a golden axe but my axe was made of iron. वो बोलता है कि नहीं, ऐसी कोई बात नहीं है, ये मेरा एक्स नहीं है, मेरी कुल्हाड़ी नहीं है, ये तो सोने का बना हुआ है और मेरी जो कुल्हाड़ी थी वो लोहे की बनी हुई थी, right. The river goddess went into the water again and come out with a silver axe. तो इसकी बात सुन लेने के बाद जो नदी की देवी होती हैं वो दोबारा पानी में जाती हैं और जाने के बाद वो क्या करती हैं कि इस बार एक चांदी के कुल्हाड़ी को लेकर के बाहर आती हैं और जब चांदी के कुल्हाड़ी को लेकर बाहर आती हैं तो सवाल पूछती हैं कि is this your axe dear, dear क्या ये तुम्हारी कुल्हाड़ी है? तो जो वुड कटर होता है वो बोलता है कि नहीं नहीं, this is a silver axe but my axe was made of iron. वो बोलता है कि नहीं, ऐसी कोई बात नहीं है, ये तो जो है चांदी का बना हुआ है और मेरा जो था वो लोहे का बना हुआ था। तो रिवर गॉडेस क्या करती हैं कि अगली बार एक बार फिर से वो नदी में जाती हैं। The river goddess went into the water again and come with an iron axe. Okay, तो जो इस बार, अ, नदी की जो देवी होती है वो क्या करती हैं कि दोबारा पानी के अंदर जाती हैं और वहाँ से जो है वो एक इस बार जो है लोहे के कुल्हाड़ी को साथ में लेकर आती हैं। और लोहे के कुल्हाड़ी को लाने के बाद वो उससे पूछते हैं कि इज दिस योर, क्या ये तुम्हारा है? तो लकड़हारा बोलता है कि yes yes this is mine, हाँ हाँ ये मेरा ही कुल्हाड़ी है क्योंकि ये लोहे का बना हुआ है। The goddess were very honest man, ठीक है, सॉरी गॉडेस, यहाँ पे जो गॉडेस हैं वो बोलती हैं कि you are very honest man, तुम बहुत ही ईमानदार आदमी हो, वाह। I am pleased with you, मैं तुमसे बहुत प्रभावित हुई या मैं तुमसे बहुत ही खुश हो गई। I will reward you for your honesty, और मैं तुम्हें तुम्हारी ईमानदारी के लिए तुम्हें इनाम देना चाहती हूँ। और ऐसा कहने के बाद the river goddess gave all the three axes to the woodcutter, और ऐसा कहने के बाद जो नदी की देवी थी वो तीनों का तीनों कुल्हाड़ी उसको दे देती हैं। The woodcutter thank goddess, thank you goddess, you have save me and my family. तो जो वुड कटर होता है वो जो नदी की देवी होती है उन्हें थैंक यू बोलता है और कहता है कि आपने मेरे और मेरे परिवार की जान बचा ली। तो आई होप कि आप लोगों को समझ में आया होगा। और यहाँ पे एक छोटी सी हिंट बताई गई कि honesty is the best policy, ईमानदारी एक अच्छी नीति होती है। सो फ्रेंड्स, आप लोग भी जो है अपने कामों को लेकर के ईमानदार रहिएगा, कभी भी बेईमानी करने के बारे में नहीं सोचना चाहिए, बिकॉज अगर आप लोग बेईमानी करने के बारे में सोचोगे तो भगवान सब कुछ ऊपर वाला देखता है और आपको जो है उसके बदले में सज़ा ज़रूर मिलेगा। तो आई होप आप लोग को ये वीडियो बहुत ही अच्छा लगा होगा, और अगर इस वीडियो से रिलेटेड किसी भी तरह का कोई सुझाव है तो आप हमें प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताएं। तो thank you for watching this video. Video देखने के लिए आप सभी लोग का बहुत बहुत धन्यवाद।